Hello friends, welcome back to our channel Swad Ghar Jaisa. आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम लोग बनाएंगे आटे और सूजी का हलवा। चलिए शुरू करते हैं। हमने एक कढ़ाई लिया है मोटे तले का और उसको गरम कर लिया है। फिर उसमें दो चम्मच देसी घी डालेंगे। उसके बाद उसमें हम एक कप सूजी डालेंगे और उसको भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। गैस का फ्लेम हमें मीडियम टू लो रखना है, इसको हाई फ्लेम पे नहीं भूनेंगे। जब तक हमारी सूजी गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाएगी तब तक हम उसको भूनेंगे। फ्रेंड्स, हमने एक कप सूजी लिया था और आधा कप आटा लिया है। अब हम इन दोनों को मिला के गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। जब तक ये सूजी और आटा हमारा भुन रहा है, अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। हमारे आटे और सूजी का कलर धीरे धीरे चेंज हो रहा है। क्योंकि हम लोग इसमें कोई भी फूड कलर ऐड नहीं करेंगे, इसलिए इसको हम थोड़ा और भुनेंगे। हमारा आटा और सूजी गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें, जैसा कि आपको थंबनेल से पता है, लेफ़्ट ओवर चाशनी का यूज़ करेंगे। आप जितना मीठा खाना पसंद करते हैं उसके अकॉर्डिंग चाशनी को डालेंगे। मुझे अभी चाशनी थोड़ी कम लग रही थी, इसलिए मैंने इसमें थोड़ी और चाशनी ऐड कर दी है। और अब इसमें पानी, एक गिलास पानी ऐड कर देंगे और उसको मिला लेंगे और उसको पका लेंगे। फ्रेंड्स, चाशनी यूज़ करने का हलवा बनाना एक अच्छा विकल्प हो सकता है। आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं और ये हलवा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। हाँ, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब। फ्रेंड्स, आप इस तरीके से हलवा ज़रूर बना के ट्राई करें। किसी को पता नहीं चलेगा कि आपने इसमें शुगर का यूज किया है या चाशनी का, और आप आपकी चाशनी भी यूज़ हो जाएगी। हमारा हलवा लगभग अब बन चुका है। अब हम इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। ड्राई फ्रूट्स में मैंने बादाम, काजू और किशमिश लिया है। आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी ड्राई फ्रूट्स यूज कर सकते हैं। अब हम इसमें तीन बड़े चम्मच देसी घी डालेंगे, क्योंकि शुरू में हमने छोटे चम्मच दो चम्मच देसी घी डाला था और बाद में हमने तीन बड़े चम्मच देसी घी डाला है। आप अपने अकॉर्डिंग इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। देसी घी का फ्लेवर हलवा में बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए आप इसको स्किप ना करें तो ही अच्छा है, क्योंकि हलवा बहुत ही टेस्टी लगता है और हेल्दी तो होता ही है, क्योंकि देसी घी की खासियत तो आप सबको पता ही है। अब हमारा हलवा रेडी हो चुका है। चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं।
फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। आपकी चाशनी तो यूज होगी ही होगी, उसके साथ ही साथ सूजी और आटे का बहुत ही टेस्टी हलवा खाने को मिलेगा। और हम इस हलवे को कुछ ड्राई फ्रूट से डेकोरेट करके सर्व कर देते हैं।
सो फ्रेंड्स, अब देर किस बात की, अब आगे से जब भी आपकी चाशनी बच जाए तो आप हलवा बना के इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। Thanks for watching.